basiccourse12 sthaniyman_kaise padhayen, इसमें छह भाग हैं और छह भाग में जो भी प्रश्नोत्तरी आए हैं उन सभी प्रश्नोत्तरी को इस वीडियो में कवर किया गया है, इसलिए आप अंत तक वीडियो में जरूर बने रहें। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को, और उससे पहले बता दूं आपको, अ, जो कोर्स नंबर तेरह है और कोर्स नंबर चौदह है, जो कि आपको पंद्रह फरवरी से लेकर इक्कीस फरवरी के बीच में पूर्ण करने हैं। इनके लिंक्स आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएंगे, जिसका उस वेबसाइट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ से जाएंगे और सीधे आप प्रशिक्षण लिंक्स वाले कॉलम में जा करके वहाँ से इन प्रशिक्षण का लिंक्स प्राप्त कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप देख रहे हैं DailyGrow यूट्यूब चैनल। तो पहले भाग में सबसे पहले देखते हैं हम लोग पाँच नंबर पेज पर एक प्रश्न है, और यहाँ पर जो प्रश्न है आपके अनुसार किसी भी संख्या की समझ किसे कहेंगे। अगर, आ, संख्या पच्चीस हो तो उसकी संख्या समझ के में क्या-क्या शामिल होगा, आप एक से ज़्यादा विकल्प चुन सकते हैं। तो यहाँ पे पच्चीस के लिए छः विकल्प दिए गए और छहों विकल्प में पच्चीस संख्या को शामिल किया गया है। पच्चीस के ही किसी प्रकार से गोड़ जोड़ करके या घटा करके यहाँ पर अंक निर्धारित किए गए, उत्तर निर्धारित किए गए हैं। तो यहाँ पर हम सभी विकल्पों को टिक करेंगे एक से लेकर के छः तक और उसके बाद में इन्हें सबमिट कर देंगे। तो शुरू करते हैं और देखते हैं, इन सबसे छः को टिक करते हैं और सबमिट कर देते हैं। तो यहाँ से हमारे विकल्प ये सभी सही हो जाते हैं। उसके बाद में चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। सात नंबर पेज पर है, सोच कर बताइए कि गिनने का सबसे शुरुआती और आम तरीका क्या होता है। एक विकल्प चुनकर सबमिट करिए। दो तरह चीज़ों की एक एक करके गिनती करना, चीज़ों की समूह में गिनती करना। तो सामान्य तौर पर जो है तरीका पहला वाला है, पहला सही है। अब चलते हैं नेक्स्ट विकल्प की ओर, नेक्स्ट प्रश्न की ओर। और नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने आपकी स्क्रीन पर एक गणित की माला दिखाई जा रही है। आपके अनुसार लटके हुए कार्ड पर कौन सी संख्या आनी चाहिए। तो यहाँ पे आप यदि जल्दी करना चाहें तो दस सफ़ेद लाल, तो दस बीस तीस चालीस पचास साठ और इस प्रकार से दो और बासठ। कितनी संख्या यहाँ पर होनी चाहिए? बासठ। बासठ पर टिक लगा के आगे बढ़ेंगे। सब अब चलते हैं भाग दो, समूहों में गिनती करना। तो समूहों में गिनती करवा, करना, इसमें जो प्रश्नोत्तरी है, तो यहाँ पर छः नंबर पेज पर एक और प्रश्न है। आपके लिए दी जा रही चीज़ों के कौन से समूह को गिनना ज़्यादा आसान था, सही विकल्प चुनकर सबमिट बटन दबाएं। तो यहाँ पर पांच विकल्प हैं, तो मुझे लगता है पांचवा विकल्प जिसमें दो हाथों के समूह दिए गए हैं, उंगलियों को गिन सकते हैं। इसके बाद में सात नंबर पेज पर एक और प्रश्न आ जाता है, अच्छा बताइए कि उंगलियों को गिनते समय आप दस दस में कैसे गिने। तो दूसरा विकल्प इसका सही है मेरे ख्याल से, उसको सबमिट कर देंगे।
उसके बाद में हम चलते हैं सीधे भाग नंबर तीन की ओर। भाग तीन में दस दस के समूह और ज़्यादा गिनती करने के लिए किस प्रकार से, सबसे पहला प्रश्न पाँच नंबर पेज पर आ जाता है और पाँच पर है, आपको क्या लगता है कि दस के समूह बनाने के अनुभव के लिए एक ही तरह के संसाधन का उपयोग काफ़ी रहेगा? सही विकल्प चुनें तो नहीं। अब चलते हैं नेक्स्ट की ओर, यानी कि भाग नंबर चार की ओर। stthany maan ki samajh बनाने के लिए क्या खास बातें होनी चाहिए, इससे संबंधित है। तो देखते हैं सबसे पहले जो प्रश्न। तो यहाँ पर प्रश्न है, आपके अनुसार मान कार्ड stthany maan की कौन सी समझ को बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है? तो मुझे लगता है ये तीनों विकल्प सही हैं, तो यहाँ पर हम सभी पर सिक टिक करके सबमिट कर देंगे। अब यहाँ से सीधे चलते हैं भाग नंबर पाँच की ओर, सौ में गिनती। तो सौ में गिनती कैसे करेंगे इस बारे में इसमें अवधारणा हम लोग देखेंगे, उससे संबंधित जो प्रश्नोत्तरी है उसको देखेंगे। पहला प्रश्न हमें दो नंबर पेज पर मिल जाता है। ऐसे में अगर आपके बच्चे दस के समूह की समझ कमज़ोर होगी तो सौ की अच्छी समझ बना पाएंगे? नहीं। अब नेक्स्ट प्रश्न आपको सात नंबर पेज पर मिल जाएगा। आपके अनुसार अगर बच्चे संख्या नामों संख्यांक के जोड़ाव के बीच के पैटर्न को समझ सकें तो इससे क्या मदद मिलेगी? और यहाँ पर तीन विकल्प दिए गए हैं। वह संख्या नाम बोलने के साथ लिख पाएंगे, संख्या नाम सुनकर संख्यांक का अंदाज़ा लगाकर बेहतर लगा पाएंगे और आगे आने वाली संख्या के नाम खुद सोच पाएंगे। तो यहाँ पर तीन विकल्प हैं और तीन में से जो विकल्प सही है उनको हम देखेंगे। तो यहाँ पर मुझे लगता है जो विकल्प सही है दूसरा और तीसरा, यानी कि बी और सी विकल्प इसके सही हैं। अब चलते हैं आकलन परीक्षा की ओर। तो ये आकलन परीक्षा है। आकलन परीक्षा में जो भी प्रश्न है, सबसे पहला प्रश्न है इसमें, राघव अपनी कक्षा में पढ़ता है, वह दो अंकों वाली संख्याओं को दो अंकों की जोड़ की तरह देख पाता है, जैसे पैंतीस को सत्रह और अठारह, इक्कीस को दस और ग्यारह का जोड़ देख पाना। नीचे दी गई कौन सी बातें राघव के लिए कहना सही नहीं होगी? आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं। राघव का नंबर सेंस काफ़ी मजबूत है, राघव को जमा घटा करने में आसानी होती है, राघव को stthany maan की पूरी समझ है, राघव संख्याओं को दूसरी संख्याओं के संबंध बना पाते हैं। तो यहाँ पर तीसरा विकल्प सही है, इसको सबमिट करके आगे करेंगे, जारी रखे पर क्लिक करेंगे, एक और प्रश्न आ जाएगा। अट्ठावन और पचासी में से कौन सी संख्या बड़ी है, यह समझने के लिए क्या बच्चों को इकाई और दहाई की समझ होना जरूरी है? आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। तो मुझे लगता है नहीं। और इसके बाद में आगे चलते हैं, एक और प्रश्न आ जाता है। अंदाज़ा लगाते हुए एक गतिविधि के दौरान रोहन गणित माला पर तीस, पचास, साठ आदि संख्याओं पर कार्ड ठीक से लगा पा रहा था, लेकिन छत्तीस, अट्ठावन, छाछठ जैसी संख्याओं के लिए वह कार्ड ऐसे लगा रहा था जैसे छत्तीस के लिए बत्तीस पर, अट्ठावन के लिए तिरपन पर और छाछठ के लिए चौंसठ आदि पर।
यह व्यवहार हमें रोहन के बारे में क्या बताता है? आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। रोहन की दहाई की समझ कमज़ोर है, रोहन की इकाई की समझ कमज़ोर है और तीसरा विकल्प है रोहन की दहाई और ज़्यादा ही समझ कमज़ोर है। तो मुझे लगता है यहाँ तीसरा विकल्प सही है और तीसरा विकल्प को टिक करके सबमिट करेंगे। नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। एक और प्रश्न आ जाता है, गणित माला बच्चों को stthany maan समझाने में किस तरह सहायक साबित हो सकती है? आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। गणित माला में बच्चे इकाई और दहाई को साफ तरह से तरह से देख पाते हैं। गणित माला के मोती गिनने से stthany maan की समझ मजबूत होती है। गणित माला की सहायता से बच्चे बेहतर, इसमें पहला विकल्प सही है, उसको हम टिक करेंगे। जारी रखे पर क्लिक करेंगे। एक और प्रश्न आएगा, रेखा जी ने कक्षा में एक गतिविधि कराई। इस गतिविधि में उन्होंने बच्चों को यह निर्देश दिए कि वह जितनी भी तालियां बजाती हैं बच्चों को उस समूह संख्या के समूह बनाने हैं और फिर हर बच्चा हर बार उन समूहों को गिनकर जांच करनी है कि कक्षा में कितने बच्चे हैं। इस गतिविधि के माध्यम से रेखा जी क्या करवाना चाह रही हैं? आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। यहाँ पर तीन विकल्प मौजूद हैं। यह गतिविधि बच्चों के गिनने की शुरुआती समझ को मजबूत करेगी। यह गतिविधि बच्चों की इकाई और दहाई की समझ को मजबूत करेगी। इस गतिविधि से बच्चे समूहों में कितना कितनी करना सीखेंगे। तो यहाँ पर जो विकल्प है तीसरा आ, सही है, उसको हम सबमिट कर देंगे। जारी रखे पर क्लिक करेंगे। छः नंबर प्रश्न आ जाता है, अमित जी की कक्षा में बच्चों को बड़ी संख्या गिनने के लिए उन्होंने बच्चों को निर्देश दिए कि दस दस के समूह बनाएं। ऐसी गतिविधि बच्चों के साथ करवाने के क्या फ़ायदे हैं? आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। बच्चों की दहाई की समझ मजबूत होगी। बच्चे दहाई को संख्या पद्धति के आधार के रूप में समझ पाते हैं। बच्चे समूह में जल्दी और बिना गलती के गिनना सीख पाते हैं। बच्चों की इकाई की समझ मजबूत होती है। तो यहाँ पर चार विकल्प हैं और इनमें से एक से अधिक विकल्प भी हम चुन सकते हैं। तो देखते हैं इसमें कौन से विकल्प सही होंगे। तो सबसे पहले पहला विकल्प, दूसरा विकल्प यहाँ से सबमिट करते हैं। तो जारी रखे पर क्लिक करेंगे। एक और प्रश्न है, सात नंबर, सुलेखा जी ने अपनी कक्षा में एक गतिविधि कराई। इस गतिविधि में उन्होंने दस डंडियों के छह समूह और चार डंडियों डंडियां अपने बच्चों को दी और उनसे पूछा कि यह कितनी डंडियां हैं। उनकी कक्षा के तीन बच्चों ने डंडियों की इस तरह गिना। रेखा रेखा ने डंडियों के छह समूह को साठ गिना, फिर चार डंडियों को गिन के सुलेखा को बताया कि चौंसठ डंडियां हैं। मनीष जी, मनीष ने समूह में बंधी डंडियां और खुली डंडियां एक एक करके गिनी और सुलेखा जी को बताया कि हमारे पास चौंसठ डंडियां हैं। राहुल ने समूहों में गिनती करना शुरू किया, दस बीस तीस चालीस पचास साठ, फिर चार डंडियां को अलग गिनकर सुलेखा जी को बताया कि चौंसठ डंडियां हैं। इन तीनों बच्चों में से किन बच्चों की दहाई और इकाई की समझ मजबूत है? आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं।
तो मुझे लगता है यहाँ पे दूसरा विकल्प सही होगा, यानी कि मनीष और राहुल की जो समझ है वो मजबूत है, क्योंकि उन्होंने एक एक करके ना गिनकर सीधे गिन करके उत्तर दिए। तो यहाँ रेखा और राहुल की मजबूत है। बच्चों को 10 के समूहों का इकाई से अदल बदल सिखाने में सबसे प्रभावशाली संसाधन कौन रहेगा? आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। तो यहाँ पर तीन विकल्प हैं, दस के ढांचे, डांस ब्लॉक, राजमा और डंडियाँ, पत्थर और पत्तियाँ। मुझे लगता है पहला विकल्प इसका सही होगा, यानी कि दस के ढांचे, डांस ब्लॉक्स। तो पहले वाले को यहाँ से टिक करेंगे और सबमिट कर देंगे। हाँ, इसे सबमिट करते हैं और सबमिट जैसे ही करेंगे उसके बाद में नेक्स्ट बटन करेंगे। नेक्स्ट बटन पर एक और प्रश्न आ जाएगा हमारे पास। तो एक और प्रश्न को आप देख लेते हैं। प्रश्न नंबर नौ, राकेश जी ने अपनी कक्षा में बच्चों को डांस ब्लॉक की मदद से गिनने की गतिविधि कराई। इस गतिविधि में राकेश जी ने निर्देश दिए कि जब वह एक संख्या बोलेंगे तो बच्चे उस संख्या को डांस ब्लॉक की सहायता से दिखाएंगे। कक्षा में तेईस संख्या दिखाने के लिए हिमानी ने तेईस क्यूब इस्तेमाल किए। यह हमें हिमानी के बारे में क्या बताता है? आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। हिमानी को तेईस संख्या की समझ नहीं है, उसकी इकाई और दहाई एक्सचेंज अदल बदल की मजबूत समझ नहीं है, हिमानी को डांस ब्लॉक इस्तेमाल करना नहीं आता है। तो यहाँ पर तीन विकल्प हैं और तीन में से एक विकल्प हमें सही चुनना है। तो यहाँ पर जो मुझे लगता है इस प्रश्न का उत्तर होगा दूसरा। दूसरा को टिक करके आगे बढ़ेंगे। जारी खबर कर लेंगे कि दस नंबर प्रश्न एक और आ जाता है। कक्षा में एक गतिविधि के तहत गर्मा जी ने बच्चों से कहा कि बच्चे उन्हें कोई भी एक संख्या बताएं और फिर वह मान कार्ड की सहायता से उस संख्या को खोल के दिखाएंगी। उदाहरण के तौर पर चार सौ चौवन को चार सौ पचास और चार की तरह दिखाना है। नीचे दिए गए विवरण में सही नहीं है। यहाँ पर आप ही एक ही विकल्प चुन सकते हैं या तीन विकल्प हैं। इस गतिविधि से बच्चे संख्याओं के विस्तृत रूप के बारे में बेहतर समझ पाएंगे। इस गतिविधि से संख्याओं में छिपे हर अंक की मात्रा को समझ पाएंगे। इस गतिविधि से बच्चे समूह में गिनना सीख पाएंगे। तो यहाँ तीन विकल्प हैं और तीन में से मुझे लगता है जो विकल्प एकदम सटीक है वो तीसरा विकल्प सटीक होगा, उसको टिक करके सबमिट कर देते हैं। तो यहाँ से सबमिट करेंगे, जारी रखे पर क्लिक करेंगे। ग्यारह नंबर प्रश्न आ जाता है। स्थानीय मान के तहत सौ की समझ में सक्सेसिव ग्रुपिंग या क्रमिक समूहीकरण की समझ शामिल है, क्योंकि आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। सौ संख्या पचास के दो समूहों से बना है। सौ को आसानी से दस के समूह में गिना जा सकता है। सौ में तो यहाँ पर तीसरा विकल्प सबसे बेस्ट है। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए शिक्षक साथियों में से शेयर जरूर करें और लिंक के लिए आप हमारी वेबसाइट को विजिट करें।